Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. और आज जो हमारी सीरीज़ चल रही थी शब्द रूप लर्न करने की, उसका लास्ट वीडियो है। आपने अकारांत, इकारांत, उकारांत आप सब याद कर चुके हैं, सब कंप्लीट हो चुका है। आज हम ऋकारांत देखेंगे जो कि एग्ज़ाम में आता है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि एग्ज़ाम में आता है, UPTET में भी आया हुआ था, तो आज हम इसे देख लेंगे। और क्योंकि अब तक आपने इतने शब्द रूप याद कर लिए हैं, अगर आपने नहीं किया है तो ये आपकी प्रॉब्लम है। मैंने अपनी तरफ से कराया है और हमेशा यही कहा है कि मेरे साथ आप करते जाया करिए वीडियो देखते देखते ही, ताकि क्योंकि टाइम बहुत कम है ना, तो आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो अगर आपने इतने सारे लर्न कर लिए शब्द रूप तो आपका कॉन्फिडेंस ऑलरेडी बूस्टअप हो चुका है। और अब आज हम याद करेंगे माता और पिता का। देखिए माता और पिता का सेम चलता है, एकदम सेम चलता है। आपने एक ही लर्न कर लिया, दूसरा ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएगा। अब इसको आप को रिलेट भी कर सकते हैं बाकी के जो शब्द रूप है उनसे, तो कैसे करेंगे देखते हैं। माता का पहले देख लेते हैं। यहाँ पे आपको पता है कि इतना आपका कांस्टेंट चलेगा, ये आपको मैं हर बार बताती हूँ। ये आपने नदी का याद किया है, हरी का याद किया है, ये जिस जितने भी याद किए हैं मैक्सिमम, ठीक है। बालक का छोड़कर ये आपका एकदम सेम चल रहा है, इसको आपको नहीं याद करना है। याद कितना करना है आपको, इधर करना है, इधर की दो लाइन करनी है। ये चाहे तो आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं दूसरे रूपों के साथ, लेकिन पूरी तरह नहीं हो पाएगा, पर कुछ इसमें हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जैसे नदी का शब्द रूप है तो नदी रहता है, नद्यो रहता है, नद्य रहता है, ठीक है। यहाँ माता का रूप है तो माता है सीधे सीधे, फिर मातरो है, मातरा है, एकदम सेम जा रहा है। फिर थोड़ा सा चेंज आपका आ जाता है बाद में, नदीम नद्यो नद्यः, लेकिन माता में आपका मातरम मात्रो यहाँ तक सेम रहता है, ये आपका चेंज हो जाता है मातृ, ठीक है। तो यहाँ तक इतना है, आपको बस अब इतना याद करना है। मात्रा मात्रे मातु मातु मातरी। तो एक बार इसको जल्दी से लर्न कर लेते हैं अभी, क्योंकि फिर पिता का हमें सेम मिलेगा एकदम कुछ भी। माता मातरो मातरः, मातरम मातरो मातृ, मात्रा मातृभ्याम मातृभिः, मात्रे मातृभ्याम मातृभ्यः, मातुः मातृभ्याम मातृभ्यः, मातुः मात्रो मातृणाम, मातरि मात्रो मातृषु। इसके बाद संबोधन आएगा, तो संबोधन एग्जाम में जनरली पूछता नहीं है, इनकेस अगर पूछ लिया तो जी फर्स्ट लाइन आपकी होती है प्रथमा विभक्ति की, वही रहता है, सबके आगे हे लगा हुआ होता है। अब आपने माता का याद कर लिया, आप चाहे तो वीडियो पास कर लीजिए, एक बार अच्छे से रीड कर लीजिए और लर्न कर लीजिए, है ना। ये आपको लर्न हो गया। स्नैपशॉट भी आप ले लिया करिए, अगर बाद में आपको लगता है कि भूल रहा है हमें, तो आप स्नैपशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब चलते हैं पिता का देखते हैं। देखिएगा आप पूरा सेम जाएगा, माता मातरो मातरः, पिता पितरो पितरः, सेम। नेक्स्ट लाइन देखिए, मातरम मातरो मातृ, पितरम पितरो पितृन, ठीक है। यहाँ पे न ऐड करना है, ये आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट आपका है मात्रा मातृभ्याम मातृभिः, पित्रा पितृभ्याम पितृभिः, ध्यान रखिएगा इतना नहीं लगा है वो। नेक्स्ट है आपका मात्रे मातृभ्याम मातृभ्यः, पित्रे पितृभ्याम पितृभ्यः, मातुः मातृभ्याम मातृभ्यः, मातृभ्यः आई मीन पितुः पितृभ्याम पितृभ्यः, मातुः मात्रो मातृणाम, और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा पितुः पित्रो पितृणाम। फिर नेक्स्ट आपका एक लास्ट लाइन बच रही है तो आप देख लीजिए, मातरी मात्रो मातृषु, पितरी पित्रो पितृषु, उसके बाद संबोधन आएगा आपका। तो आपने देखा कि ऋकारांत जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो कितना इजी है याद करना इसको। आप एक याद कर लीजिए, दूसरा आपको ऑटोमेटिकली आप इकारांत याद कर लीजिए, उका सॉरी पुल्लिंग याद कर लीजिए, आपको स्त्रीलिंग ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। दोनों में से कोई भी आप एक याद कर लीजिए, और जिसमें भी आपको याद सिर्फ टू लाइंस करनी है और एक आपको ये एक वचन वाला पूरा याद करना है, इतना ही याद करना है। सो आई जस्ट होप कि अब रूप जो शब्द रूप थे वो आपको पूरे याद हो चुके हैं, धातु रूप आपको पूरी याद हो चुकी हैं, टाइम वैसे भी कम है। अब आपको मुझे पढ़ाना है कारक एंड विभक्ति, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो नेक्स्ट वीडियो आपका कारक एंड विभक्ति का ही होगा। इसके बाद भी छोटे छोटे बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बचे हैं तो वो बिल्कुल कवर हो जाएंगे, डोंट वरी अबाउट दैट. लेकिन जितना याद कराते चल रही हूँ उसको याद करते जाइए, सॉलिड आपका नंबर बनते जाएंगे, टेन मार्क्स की यानी संस्कृत कवर हो जाएगी, don't worry. So if you like the video then what you have to do, you know, आपको लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नेक्स्ट जो भी अपलोड्स हों आपको ईजिली मिल जाए। So thanks for watching, keep studying and bye bye.